दोस्तो गूगल एडिसेंस की तरफ से हमारा आइडेंटिटी वैरिफिकेशन का मेल हमें रिसीव हो चुका है जैसा कि आप साइड से देख सकते हैं जो मेल हमें कुछ इस तरह से रिसीव होगा है दोस्तो अगर आप एडिसेंस पर आइडेंटि वैरिफिकेशन करना ही होगा तो आप इस वीडियो को पूरा देख लेना इस वीडियो में हम आपको इस्टे बाइस बताएंगे कि आप कैसे 2030 में अपने गूगल एडेंटि वैरिफिकेशन सक्टिस्फूली कम्प्लीट कर सकते हैं आप सभी को पता होगा जब तक आप अपने एडेंटि वैरिफिकेशन नहीं कर देते हैं तब तक जो आपका यूटूब का पेमेंट है वो आपको एकाउंट में नहीं मिल पाएगा आपका पेमेंट होल्ड हो जाएगा तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा बाउच कर कर लीजिए और वीडियो पसंदा है तो वीडियो को लाइक और चैनल को भी सस्क्राव कर लीजिए जिससे आगे भी इसी तरह के और भी इंपोर्टेंट वीडियो के नोटिपिकेशन हमारे द्वारा आपको मिलते रहें तो चलिए स्टार करते हैं और देख लेते हैं कैसे identity verification किया जाएगा यहाँ पर दोस्तों आपको दिखने को मिल जाएगा complete in addition तो यहाँ पर complete in addition का जो option है इस पर ही आपको click कर देना है जैसी friends आप इस पर click करेंगे आपके सामने जो google addition account है उस पर आपको redirect कर दिया जाएगा जैसी आप इस पर redirect होंगे तो यहाँ पर आपको option देखने को मिल जाएगा your payment are currently on hold action is required to release your payment identity verification complete करने के लिए आपको simple सा action का जो button दिया गया है इस पर ही आपको click कर देना है जैसी friends आप इस पर click करेंगे आपके सामने यहाँ पर verify your identity का option सो करेगा इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं जो आपका payment है वो आपका hundred dollar complete हो जाएगा उसके बाद आपके bank account में transfer कर दिया जाएगा तो अब भी पहले हम यहाँ पर identity verification complete कर लेते हैं इसके लिए आपको verify your identity का जो option है simple सा इसी पर आपको click कर देना है जैसे आप इस पर click करेंगे तो यहाँ पर आपको verify your identity का options हो करेगा और नीचे की तरफ आप आएगे यहाँ पर दोस्त आप नीचे की तरफ देख सकते हैं begin to verification तो begin to verification का जो option है अब आप इस पर click कर देंगे उस पर click करने के बाद यहाँ पर आपको verify your identity में personal identity का options हो करेगा उसके बाद यहाँ पर आपको अपना legal name जो भी आपका नाम होगा आपके id card पर जैसे pen card है voter id card है driving license है उस पर जो भी आपका नाम दिया होगा आपको बही नाम यहाँ पर होगा फिल कर देना है आपको यहाँ पर नाम enter कर देंगे इसके बाद यहाँ पर आपको accepted proof of identity document में इंडियर passport, pen card, voter id card और driving license से कोई भी एक id proof को upload कर लेना है इसके लिए आपको simple सा upload वाले option पर click करना है लेकिन यहाँ पर दोस्तों दिया गया है आधार card are not accepted यानि आधार card जो है वो आपका यहाँ पर upload नहीं करना है तो आपको क्या करना है voter id card, pen card, Indian passport या driving license तो अभी हम यहाँ पर upload कर लेते हैं अपना pen card upload कर लेते हैं इसके बाद यहाँ पर आपको next का जो option है इस पर click कर देना है इस पर click करने के बाद second option आपको आएगा address को fill करने के लिए इसके बाद आपको जो भी आपका address है उस address को आपको यहाँ पर fill कर देना city, pin code, state इसके बाद आपको नीचे की तरफ आएंगे तो आपको यहाँ पर submit का option मिल जाएगा उसके बाद आपको submit पर click कर देना है जैसे ही दोस्तों आप submit पर click कर देंगे इसके बाद यहाँ पर आपको verification in progress का options हो गरेगा और नीचे की तरफ यहाँ पर आपको दिखाई दिया देगा कि the process may take a few days we will email in your result कि कुछ समय के बाद यहाँ 24-47 जंटे पूरा हो जाएगा उसके बाद जब भी आप चेक करेंगे verification में जाके तो यहाँ पर आपको जो identity verification है यह आपको complete सो कर जाएगा तो इस तरह से आपका जो भी identity verification है वो successfully complete हो जाएगा और जो भी आपका payment है YouTube की तरफ से वो भी आपके account में transfer कर दिया जाएगा तो दोस्तों उम्मिद करता हूँ यह वीडियो आपको पसंद आया होगा दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को जाए हिंदी जाए भारत